एपिसोड के स्टार्ट में डिंग जियांजी बीचेन को कह रहा होता है, मैं तुम्हारे लिए तुम्हारा गिफ्ट लेकर आया हूँ। और जिस टोकन के अंदर श्वान वैंग की इक्कीस फॉर्मेशंस हैं, और ये सिर्फ आम टोकन नहीं है बल्कि ये एक बॉडी प्रोटेक्शन टोकन भी है। जब भी तुम किसी मुसीबत में फंसो तो तुम इसे बॉडी प्रोटेक्शन के लिए इस्तेमाल कर सकते हो और इसे एक्टिवेट करने के लिए सिर्फ तुम अपनी एनर्जी ट्रांसफर करो तो ये एरे एक्टिवेट हो जाएगा और फिर उसका सारा कंट्रोल तुम्हारे पास आ जाएगा। तो बीचेन उसे कह रहा होता है, अगर ऐसा हो जाए ये टोकन मुझसे कोई छीन ले फिर वो क्या उसे कंट्रोल कर पाएगा? डिंग जियांसी कह रहा होता नहीं, अगर कोई भी ये तुमसे छीन ले तो वो इसे कंट्रोल नहीं कर पाएगा। और मेरे पास पचास गोल्ड कॉइन बचे हुए हैं, ये भी तुम रख लो, और ये मेरे हिसाब से तुम्हारे लिए बहुत कम है, लेकिन मेरे पास अभी यही मौजूद है। पचास गोल्ड कॉइन का सुनते ही बीचेन बड़ी जल्दी से उस पोटली को उठा लेता और कह रहा होता है, नहीं नहीं, ये मेरे लिए काफी है, इससे मैं काफी कुछ खरीदारी कर सकता हूँ। जिसके बाद डिंग जियांसी कह रहा होता है, मैं तुम्हारे लिए बुक्स लेकर आया हूँ, जिसमें से एक बुक है मून स्वार्ड टेक्निक, जो मैं तुम्हारे लिए खुद चूज करके लाया हूँ, जो कि तुम्हारी तलवारबाजी को बहुत ज्यादा अपग्रेड कर देगी और सारी तुम्हारी तलवारबाजी एडवांस लेवल में आ जाएगी और तुम्हारा मैच कोई भी नहीं कर पाएगा, यहाँ तक कि तुम बाइडोलिन से भी फाइट कर सकते हो। और इसके अलावा मैं एक और भी बुक्स तुम्हारे लिए लाया हूँ जिसका नाम है वुजेंग स्वार्ड बोन टेक्निक, जिसका पूरा वर्जन मैं तुम्हारे लिए लेकर आया हूँ, जो तुम्हारी एनर्जी बढ़ाने में तुम्हारी मदद करेगी। अगर तुम्हें इसमें कुछ भी समझ में ना आए तो, तो तुम मास्टर चूहैन से पूछ सकते हो। तो बीचेन कह रहा होता है, क्या मास्टर चूहैन बताएंगे मुझे? तो डिंग जियांसी कह रहा होता हाँ, और इसके अलावा भी मैं तुम्हारे लिए आखिरी बुक और लेकर आया हूँ जिसका नाम है flying rain in the cloud. तुम्हें इस किताब को बड़े ध्यान से पढ़ना होगा और पढ़ने के बाद अगर तुम किसी भी मुकाबले में किसी बड़े लेवल के वॉरियर के सामने आ भी जाओ तो और उसे तुम ना हरा पाए तो फिर भी तुम अपनी जान बचाने में कामयाब हो जाओगे। और इसके अलावा मैं तुम्हारे लिए एक स्वार्ड भी लेकर आया हूँ जिसका नाम ब्लू बर्ड स्वार्ड है, जिसे मास्टर फैन ने बनाया है। ये तलवार इतनी तेज है कि लोहे को भी बिल्कुल पत्तों की तरह काट देती है। वो तलवार बीचेन की तरफ फेंक देता है, तलवार को बीचेन पकड़ लेता है और कह रहा होता है थैंक यू. जिसके बाद डिंग जियांसी कह रहा होता है, मेरा आज का लेसन तुम्हारे लिए जरूर फायदेमंद होगा। ये कहने के बाद डिंग जियांसी कह रहा होता है, अब मुझे यहाँ से जाना चाहिए। वो खड़ा होकर जाने लगता है तो बीचेन उसे रोक रहा होता है और कह रहा होता है, क्या कुछ ही दिनों में तुम्हें कुछ तकलीफ तो नहीं हुई? डिंग जियांसी कह रहा होता है, मुझे क्या हो सकता है, मेरे साथ तो कुछ भी ऐसा नहीं हुआ है, और अब तुम सोचना बंद कर दो और सीखने में ज्यादा ध्यान दो, मैं यहाँ से जाता हूँ। ये कहकर वो वहाँ से जा रहा होता है और जाते जाते वो बीचेन को कह रहा होता है, तुम्हारे अंदर रेयर टैलेंट है तलवारबाजी का, तुम एक जीनियस हो, तुम्हें बहुत अच्छी तरह प्रैक्टिस करनी चाहिए, तुम बहुत ज्यादा पावरफुल हो सकते हो और तुम मेरी बातें याद रखना, मैंने तुम्हें क्या कहा है। बीचेन उस सब बातों को सुनने के बाद कह रहा होता है, ऐसा लग रहा है कुछ तो यहाँ पर गलत है। तो वैंग भी कह रहा होता, हाँ मुझे भी लग रहा है कुछ तो गलत है। अब वैंग बीचेन को कह रहा होता, यंग मास्टर आपको क्या गलत लग रहा है? डिंग जियांसी आपके लिए क्या मुसीबत खड़ी कर सकता है? उन्होंने तो आपको कई सारे गिफ्ट दिए हैं और एक ही वक्त में इतने सारे गिफ्ट देना मुझे तो कुछ अजीब लग रहा है। और कहीं ऐसा तो नहीं चेतावनी देकर जा रहे हों जो हमें समझ में नहीं आ रही हो, और अगर आपको डांटा ना जाए तो आपको अनकंफर्टेबल फील नहीं होता है।
ये सुनते ही बीचेन वैंग को लात मारता है, वैंग हंस रहा होता है और बीचेन वैंग को कह रहा होता है, तुम्हारी यही प्रॉब्लम है, मुझे तो ऐसा लग रहा है कि डिंग जानसी ने अपनी हर चीज हमें दी है ताकि उनका फ्यूचर जनरेशन आगे बढ़ सके। मुझे ये बातें जाकर किसी से पूछनी होंगी। तो वैंग उसे पूछ रहा होता है, मास्टर आप किससे जाकर पूछने की बात कर रहे हैं? मुझे यहाँ तक याद है आप कई सारे लोगों को यहाँ पर नहीं जानते हैं और जिनको आप जानते हैं उन सबसे आपने पैसे उधार लिए हुए हैं और अभी तक हम लोगों ने उनकी पेमेंट वापस नहीं की है। बीचेन कह रहा होता है, वांगजू तुम बिल्कुल नहीं समझते, मैंने ये कहा डिंग जानसी मेरे बायोलॉजिकल मास्टर हैं और तुम टीचर और उधार को एक ही तराजू में तोलते हो और तुम हर बात में पैसों की बात क्यों लेकर आ जाते हो, तुम यहाँ से निकल जाओ। जिसके बाद हम देखते हैं बीचेन वो टोकन उठाकर बाहर चला जाता है। कह रहा होता है, इस बार इस टोकन को मैं अपने साथ लेकर जाऊंगा, अगर कुछ भी इशू होगा तो बॉडी प्रोटेक्शन टोकन को मैं इस्तेमाल करूंगा। इसके बाद सीन शिफ्ट हो जाता है, बीचेन मार्केट में जा रहा होता है। तभी हम देखते हैं उसने मास्क पहना हुआ होता है ताकि जिससे उसने उधार लिया हुआ है वो लोग उसे पहचान ना सके और वो बीचेन कह रहा होता है, बहुत अच्छी सोसाइटी है जिसमें कानून हर तरफ लागू हुआ जाता है। तभी उसके साइड से कुछ वॉरियर गुजर रहे होते हैं, जिसके बाद वो सिस्टम को एक्टिवेट करके कहता है जल्दी से इन सब को स्कैन करो और वो रिकॉर्डिंग इसलिए करो अगर मुझे फ्यूचर में कभी जरूरत पड़ गई तो मुझे इनके बारे में पहले से ही मालूमात होगी, फिर मैं उनका मुकाबला अच्छी तरह से कर सकता हूँ। तभी सिस्टम उसे कह रहा होता है स्कैन कंप्लीट हो गया है। जिसके बाद बीचेन एक रेस्टोरेंट में चला जाता है। रेस्टोरेंट में जाते ही वहाँ पर वेटर उसे कहता है प्लीज गेस्ट आप वहाँ पर बैठ जाएं। वेटर उसे पूछ रहा होता है गेस्ट आप क्या खाना पसंद करेंगे? तो बीचेन उसे कह रहा होता है मुझे अपने रेस्टोरेंट की सबसे अच्छी डिलीशियस डिश के बारे में बताओ। तो वेटर उसे कह रहा होता है प्लीज आप यहाँ पर बैठ जाएं, मैं आपको बताता हूँ। तभी कुछ देर बाद का सीन दिखाया जाता है जहाँ हम देखते हैं बीचेन ने कई सारी डिशेस खा ली होती है और कह रहा होता है यहाँ तो इतना डिलीशियस खाना था मुझे पता ही नहीं चला मैंने कितना खा लिया है। तभी वहाँ पर वेटर आ जाता है जो उसे बिल देता है। वेटर को देखते हुए बीचेन कह रहा होता है ऐसा लग रहा है इससे पहले मैंने इस वेटर को कहीं और भी देखा है। जिसके बाद बीचेन उस वेटर को कह रहा होता है तुम्हारी उम्र तो बहुत छोटी है, तुम यहाँ पर काम क्यों कर रहे हो, तुम्हें तो अभी स्कूल में होना चाहिए था। तभी वो वेटर कह रहा होता है मैं गरीब खानदान से ताल्लुक रखता हूँ और मेरे पास इतनी पावर भी नहीं थी कि मैं अपनी कल्टीवेशन को जारी रख सकूं और मैंने इसीलिए बेहतर समझा कि काम करके अपने घर को और अपनी फैमिली को ज्यादा सपोर्ट कर सकता हूँ और अगर आप मदद करना चाहते हैं तो आप मेरी मदद करें ताकि मैं अपनी सिस्टर को स्कूल भेज सकूं। सिस्टर का नाम सुनते ही बीचेन कह रहा होता है क्या तुम्हारी सिस्टर? तभी वो वेटर कह रहा होता है हाँ मेरी सिस्टर, आप तो उसे नहीं जानते लेकिन वो बहुत ज्यादा क्वालिफाइड है और उसने तो सनशाइन कॉन्टेस्ट के लिए भी क्वालिफाई कर लिया है। ये सुनने के बाद बीचेन कह रहा होता है ये तो बहुत औसम बात हो गई है। तो वेटर कह रहा होता है हाँ बिल्कुल ऐसा ही है। जिसके बाद बीचेन अपना बिल उठाता है और देखता है कि सिर्फ उसका 75 सिल्वर कॉइन का बिल आया है। ये देखने के बाद बीचेन कह रहा होता है ये तो बहुत सस्ता होटल है। ये सुनने के बाद वेटर बता रहा होता है हम लोग अपने कस्टमर को अच्छी चीज सस्ते दामों में देना चाहते हैं ताकि वो अपने आप को स्पेशल फील करें और अगर वो लोग सेटिस्फाइड हो गए तो वो बार बार हमारा खाना ही खाया करेंगे जिससे हमारे कारोबार बहुत बढ़ता ही जाएगा।
ये सुनने के बाद बीचेन कह रहा होता है, तुमने तो बहुत अच्छी ट्रिक लगाई है। जिसके बाद वेटर उसे कह रहा होता है तो आपने अभी तक सारी डिशेज हमारी टेस्ट कहाँ की, हमारे पास और भी कई सारी डिशेज हैं और हमारे पास डाइन इन के अलावा डिलीवरी सर्विस भी मौजूद है। आपको सिर्फ अपना ऑर्डर एडवांस में जमा करवा देना होगा, जी फिर हम आपका ऑर्डर आपके बताए हुए एड्रेस पर वक्त पर ही पहुँचा देंगे। ये सारी बातें सुनने के बाद बीचेन हंस रहा होता है और कह रहा होता है, यहाँ तो होम सर्विस भी मौजूद है, ये बहुत अच्छा है। अब तो मैंने ये सुनने के बाद अपना माइंड बना लिया है कि कल और मैंने परसों क्या खाना है। फिर मेरा कल का ऑर्डर इसी टाइम पर थर्ड रेजिडेंसी ऑफ कॉलेज में भेज देना और वहाँ जाने पर तुम्हें वेंग नाम का एक बंदा मिलेगा जिससे तुम डिलीवरी के पैसे ले सकते हो। ये कहते हुए बीचेन वहाँ से बाहर जा रहा होता है तो वेटर उसे गुड बाय कह रहा होता है। ये सीन यहीं पर ही कट हो जाता है। नेक्स्ट सीन में हम लोग देखते हैं कुछ स्ट्रीट में कई सारे वॉरियर किसी दो वॉरियर का पीछा कर रहे होते हैं और कह रहे होते हैं, ये लोग ब्रदर्स को चाहिए, इन्हें जल्दी से पकड़ लो। जिसके बाद एक वॉरियर कह रहा होता है, इन लोगों को पकड़ने का रिवार्ड दस गोल्ड कॉइन है और आज इन लोगों को हमें पकड़ना ही होगा और आज ये लोग हमसे बचकर नहीं जा सकते। ये कहते हुए वो आगे वॉरियर पर अटैक कर देता है तो आगे खड़ा वॉरियर उसके अटैक को अपने तलवार से डिस्ट्रॉय कर देता है। तभी आगे भागते हुए एक वॉरियर दूसरे वॉरियर को कह रहा होता है, सिस्टर शियाबी यहाँ से जल्दी से भागो। तभी वाले उन दोनों सिस्टर एंड ब्रदर को चारों तरफ से घेर लेते हैं। तभी हम देखते हैं वहाँ पर भी चैन भी खड़ा हुआ होता है जो कि इन सबको देख के कह रहा होता है, ये तो स्ट्रीट में गैंग फाइट चल रही है, लेकिन ये लोग तो फेंग शियाबाई और गेल ब्रदर्स हैं और इन लोगों के बारे में मैंने सुना था कि इन लोगों ने क्वालिफायर राउंड में पार्टिसिपेट और इन लोगों ने वहां पर सारे पार्टिसिपेंट्स के स्टोन्स को ब्रोक कर दिया था। जिसके बाद वहां पर हमें दिखाया जाता है वो गैंग का लीडर हंस रहा होता है और कह रहा होता है, फेंग शोबाई क्या तुम समझती हो कि दूसरों के स्टोन्स को तोड़ने के बाद तुम यहाँ से बचकर जा सकती हो? क्या तुमने आज के बारे में नहीं सोचा था? तभी हम देखते हैं वो एक वॉरियर को लात मारकर अपने ब्रदर को कह रही होती है, यहाँ से जल्दी से जाओ। तभी हम देखते हैं उसका ब्रदर वहां से भाग कर जा रहा होता है तो गैंग लीडर कह रहा होता है, क्या समझती हो कि तुम यहाँ से बचकर चले जाओगे? तभी हम देखते हैं वो लीडर फेंग शोबाई पर तलवार से अटैक कर देता है। फेंग शोबाई उसके अटैक्स को ब्लॉक कर रही होती है। तभी हम देखते हैं वहाँ खड़ा एक और वॉरियर फेंग शोबाई पर एनर्जी अटैक करता है तो फेंग शोबाई अपने स्वॉर्ड से उस अटैक को डिस्ट्रॉय कर देती है। जिसके बाद उसी वक्त वहाँ पर पीछे से एक और वॉरियर फेंग शोबाई पर अटैक करके उसकी तलवार नीचे गिरा देता है। जिसके बाद हमें बीचैन को दिखाया जाता है। बीचैन सोच रहा होता है इन लोगों को इतनी कौन सी जल्दी है, ये तेजी से भागते हुए कहाँ जा रहे हैं। जिसके बाद हमें उन वॉरियर्स के लीडर को दिखाया जाता है जो कि अपने साथियों को कह रहा होता है इन सबको पकड़ लो, अब इन लोगों को पता चलेगा हेवन एंड अर्थ क्या होता है। जिसके बाद दो वॉरियर आगे जाते हैं और फेंग शोबाई पर तलवार से अटैक कर रहे होते हैं। फेंग शोबाई उन अटैक्स को बड़ी आसानी के साथ डॉज कर रही होती हैं। तभी हम देखते हैं फेंग शोबाई के ब्रदर पर भी एक वॉरियर अटैक कर देता है जो कि उसे लग जाता है, जिससे फेंग शोबाई का ब्रदर वहां पर गिर जाता है और फेंग शोबाई का भी अटेंशन उस तरफ आ जाता है तो पीछे से उस पर एक और वॉरियर अटैक करके उसे भी स्टेचू बना देता है। तभी हम देखते हैं अटैक के बाद फेंग शोबाई अपनी जगह से हिल भी नहीं पा रही होती और उसे नजर भी सही से नहीं आ रहा होता। फेंग का ब्रदर उसे कह रहा होता है तुम मुझे यहाँ से छोड़कर चली जाओ, तुम अपनी जान बचा लो। तभी वो वॉरियर हंस रहे होते हैं और कह रहे होते हैं तुम कौन सी बात कर रहे हो कि वो यहाँ से भाग के चली जाए, अब वो अपनी जगह से हिल भी नहीं सकती है। तभी हम देखते हैं वो लोग फेंग शोबाई के ब्रदर को लात मारकर दूर फेंक देते हैं। तभी हमें देखते हैं कि पीछे बीचैन भी ये सब कुछ खड़ा होकर देख रहा होता है। तभी हम देखते हैं फेंग शोबाई भी वहाँ पर ज़मीन पर गिर जाती है। अचानक से उनका तीसरा साथी वहाँ भागता हुआ आ जाता है, जो कि कह रहा होता है, सिस्टर शुआबी, आपको क्या हुआ है? तभी वो वॉरियर उस लड़के को आता हुआ देख कर कह रहे होते हैं, चलो एक और आ गया है मरने के लिए। ये कहते हैं वो सब लोग ज़ोर ज़ोर से हंस रहे होते हैं। सिस्टर शुआबी कुछ भी नहीं बोल पा रही होती तो वो वॉरियर भी रोने लग जाता है। तभी हमें बेचैन को दिखाया जाता जो कि कह रहा होता ये लड़का जो अभी अभी आया है, ये तो बहुत ज़्यादा देखा देखा लग रहा है। तो ये बड़ी आँखों वाला और गहरे आईब्रो वाला इन इनका गैंग मेंबर है। लेकिन ये इनको बचाने के लिए यहाँ क्यों आ गया है, जबकि वो उनका मुकाबला भी नहीं कर सकता है। फिर वो अपने आप से पूछ रहा होता है, क्या मुझे इन लोगों को यहाँ बचाना चाहिए या नहीं? जिसके बाद बेचैन कह रहा होता है, मुझे इनको बचाकर इनसे पूछना चाहिए कि यहाँ क्या चल रहा है। कहते हुए बेचैन आगे आ रहा होता है तो उन वॉरियर्स का लीडर उसको देख कर कह रहा होता है, ब्रदर तुम पीछे रुक जाओ, गेल ब्रदर गैंग के बॉस हैं और हमें इन्हें पकड़ने का काम मिला है।
बीचेन।
गेल ब्रदर बॉस का नाम सुनते ही चौंक जाता है। तो इसी सीन के साथ ये एपिसोड यहीं पर ही एंड हो जाता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। Thanks for watching.